Welcome to educationwave success made easy, animal kingdom part 9। So आज की इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं PHYLUM Mollusca के बारे में। So the first thing is it is the second largest animal phylum. तो ये जो इसकी जो स्पीशीज़ हैं, जितनी भी नोन स्पीशीज़ आज तक पाई गई हैं, उनमें से हमारा जो 84% है, हमारा 84% स्पीशीज़ जो हैं वो बिलोंग करती हैं आर्थ्रोपोडा से, जो हमारा फाइलम है आर्थ्रोपोडा, जो कि हमारा फर्स्ट लार्जेस्ट animal phylum बोला जाता है, जिसे फर्स्ट लार्जेस्ट animal phylum. जितनी भी नोन एनिमल स्पीशीज़ हैं वो सारी बिलोंग करती हैं, 84% तक बिलोंग करती हैं हमारे फाइलम आर्थ्रोपोडा से। लेकिन इसके बाद जो सेकंड लार्जेस्ट animal phylum जो है वो है PHYLUM Mollusca. तो जितनी भी स्पीशीज़ हम देखते हैं नॉर्मली, जितनी भी वाटर में देखने, एक्वेटिक एनिमल्स जितने भी हैं, सारे के सारे मोस्टली सेकेंड लार्जेस्ट कहने का मतलब है कि अगर आप, अ, देखेंगे सी वगैरह में जाके तो वहाँ पे बहुत सारे जो मोलस्काज होंगी, PHYLUM Mollusca के जितनी भी स्पीशीज़ होंगी वो आपको देखने को मिलेंगी। सो, इनके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं? They are bilaterally symmetrical, मतलब इनको आप बायलैटरली सिमेट्रिकल होते हैं, ये बीच में से ऐसे अगर आप इनको, अ, अ, ये इक्वली क्या होते हैं, अ, आप इनको, अ, कट कर सकते हैं फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। Now they are triploblastic. Triploblastic मतलब तीन एम्ब्रियोनिक सेल से, मीजोडर्म, एक्टोडर्म, एंडोडर्म। यहाँ पर इनके पास मीजोडर्म, एक्टोडर्म और एंडोडर्म, ये जो तीनों हैं, ये तीनों ही जो सेल्स हैं, हमारी जो एम्ब्रियोनिक सेल्स हैं, तीन एम्ब्रियोनिक सेल्स से मिलके जब किसी भी, अ, स्पीशीज़ की बॉडी मिलके बनी होती है तो हम उसको ट्रिप्लोब्लास्टिक कहते हैं, ठीक है। डिप्लोब्लास्टिक भी होते हैं जब आपकी, अ, बॉडी जो है वो दो एम्ब्रियोनिक सेल्स से मिलके बनी है। एंड सीलोमेट एनिमल्स मतलब कि जिनके अंदर भी सीलोम प्रेजेंट होता है। ये बेसिक चीज़ें मुझे आपको समझानी ना पड़े क्योंकि मैंने ये आपको आगे वीडियोस में समझा रखा है। Now a soft and spongy layer of skin forms a mantle over the visceral hump. The space between the hump and the mantle is called the mantle cavity in which feather-like gills are present. अब इसका क्या मतलब है तो देखिए, soft and spongy layer of skin forms a mantle over the visceral hump. For example, जिनका भी, अ, जो भी आप अगर आप देखेंगे कोई भी इस स्पीशीज़ की, अ, देखना कभी भी आप, तो ये एक हम्प की तरह उनके पास एक स्ट्रक्चर दिखेगा मोस्टली एनिमल्स में। फॉर एग्जांपल ऑक्टोपस में भी आपने देखा होगा एक हम्प की तरह। तो इस वाले में भी देखिए, अगर ये एक हम्प दिखाई दे रहा है जिसको ये कह रहे हैं कि ये जो हम्प है, ये जो स्पॉन्जी लेयर है, ठीक है, विसरल हम्प बोला जा रहा है ये, तो ये जो विसरल हम्प है ठीक है। Over the visceral hump there is a space, ये जो स्पेस है बीच में, ठीक है, यहाँ पे जो स्पेस है बिल्कुल बीच में एक हम्प एंड द मेंटल, और ये जो मेंटल है, ये फॉर एग्जांपल ये जो हमारा मेंटल है ये, तो इसके बीच में फॉर एग्जांपल ये हमारा मेंटल है इधर, ये जो शो हो रहा है, और ये जो हमारा है हम्प की तरह एक स्ट्रक्चर, उसके बीच में ये जो कैविटी है उसे बोला गया है इन्होंने मेंटल कैविटी, एंड इनके बीच में गिल प्रेजेंट है, in which a feather like gills are present. So एक बार अगर आप इस इमेज को नहीं देख पा रहे हैं जस्ट बिकॉज मैंने यहाँ पे पेन चलाया, तो फिर से देखिए इस इमेज को, तो आपको ध्यान से यहाँ पे समझ आएगा। फॉर एग्जाम्पल बीच में हमारी है मेंटल कैविटी एंड ये है हमारा मेंटल, ये जो वाइट सा स्ट्रक्चर है ये है फॉर एग्जाम्पल हमारा मेंटल, ये जो कि यहाँ तक जा रहा है पूरा, ये जो है पूरा फिल हो रखा है यहाँ तक। इस मेंटल और यहाँ पे ये जो पूरा हम्प लाइक स्ट्रक्चर है इसके बीच में ये जो कैविटी है ना, इसे बोलते हैं हम मेंटल कैविटी। और इसी के अंदर एक फेदर लाइक स्ट्रक्चर भी है, ये फेदर दिख रहा है आपको, एक फेदर लाइक स्ट्रक्चर जिसको इन्होंने गिल बोला है। नाउ और क्या इसके फीचर्स हैं, body is covered by calcareous shell. Calcareous का मतलब होता है कैल्शियम कार्बोनेट से बनी हुई एक शेल होती है। इनकी जो बॉडी होती है वो मोस्टली किससे कवर्ड होती है, एक शेल से। यहाँ देखो, यहाँ पे इन्होंने बताया भी है कि यहाँ शेल है जो कि कैल्सेरियस है, मतलब कि कैल्शियम कार्बोनेट से बना है, सी ए सी ओ थ्री जिसका फॉर्मूला होता है। And is segmented with a distinct head, muscular foot and visceral hump, जिसको आप कह सकते हो कि वो सेगमेंट किसमें है, यहाँ पर उनके पास डिस्टिंक्ट फुट है, नीचे फुट, एक इनका माउथ बोल सकते हो आप, मस्कुलर फुट है नीचे, ये इनका माउथ है, और इनके पास एक विसरल हम्प है, ये रहा इनका हम्प। तो इन तीन चीज़ों में ये जो पूरी बॉडी होती है वो इनको डिवाइड करी होती है, सेगमेंटेड होती है। नाउ जो एंटीरियर हेड है इसका has a sensory tentacles and the mouth contains a file like rasping organ for feeding called radula. So इनके पास एक माउथ है, यहाँ पे रैस्पिंग ऑर्गन है जिससे कि ये फीड करते हैं, फाइल लाइक रैस्पिंग ऑर्गन जिसको यहाँ पे इन्होंने बोला है radula. Mouth contains and anterior head has sensory tentacles. तो इनके पास ये देखो पूरे जो माउथ है इनका जो पूरा हेड होता है उस रीजन से यहाँ पे इनके पास एक टेंटिकल्स निकले होते हैं। ये पूरा इसमें कवर हो गया कि anterior head has, uh, sensory tentacles हैं, इनके पास टेंटिकल्स हैं और माउथ के पास रेडुला है।
Now they are usually dioecious होते हैं, ओविपेरस होते हैं, oviparous and with indirect development, और इनकी जो डेवलपमेंट है वो इनडायरेक्ट होती है। तो ये जो फीचर्स हैं, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होना, डायोशियस होना, ओविपेरस होना, ये इंपॉर्टेंट फीचर्स होते हैं। अगर एक दो मार्क्स में आता है तो इन्हें आप एक एक करके लिख सकते हैं कि बायलैटरल सिमेट्रिकल है, ट्रिप्लोब्लास्टिक सीलोमेट एनिमल, ये पूरी एक लाइन में, और वो डायोशियस है, ओविपेरस है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट शो करता है, ये पूरा एक लाइन में। अगर ये दो पॉइंट आपने एक साथ लिख दिए तो आपको उसमें मार्क्स मिल सकते हैं, क्योंकि मोस्टली जो क्वेश्चंस होते हैं वो इन पे, इनके कैरेक्टरिस्टिक्स पे आते हैं, इनके फीचर्स पे आते हैं। और अगर डिटेल क्वेश्चन पूछना चाहें तो ये पूछ सकते हैं कि मोलस्कस में ओविपेरस होता प्रेजेंट है या फिर विविपेरस, ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस, या डायरेक्ट डेवलपमेंट होती है या इनडायरेक्ट, मोनोशियस होते हैं या डायोशियस होते हैं, तो ऐसे क्वेश्चंस पूछेंगे तो आपको पिन पॉइंट ऐसे पता होना चाहिए कि डायोशियस होते हैं, ओविपेरस होते हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होती है, क्योंकि ये चीज़ें आप लर्न कर सकते हो, रेडुला, टेंटिकल्स होना, हम्प होना, बट ये जो चीज़ें हैं ये बहुत कंफ्यूजिंग होती हैं कभी-कभी और हम भूल जाते हैं। Now next is phylum Echinodermata. So these animals have an endoskeleton. एक होता है एक्सोस्केलेटन, एक होता है एंडोस्केलेटन। सो आपने देखा होगा कि कुछ जो बोन्स होती हैं हमारी बॉडी के बाहर जो जिन्हें हम देख सकते हैं, जो प्रेजेंट होती हैं, फॉर एग्जाम्पल हमारे जो टीथ हैं उन्हें हम देख सकते हैं, तो आप कह सकते हो कि वो एक स्केलेटन जिसे हम देख सकते हैं जो हमारी बॉडी के बाहर प्रेजेंट है, उसे हम एक्सोस्केलेटन कहेंगे। लेकिन कुछ जो बोन्स हैं वो हमारी मसल से पूरी कवर हो चुकी हैं, उन्हें हम बोलते हैं एंडोस्केलेटन। ऑफ कैलकेरियस, फिर से वही कैल्शियम कार्बोनेट से बनी हुई, तो इन एनिमल्स के पास एक ऑसिकल्स प्रेजेंट होते हैं जो कि कैल्शियम कार्बोनेट से बने होते हैं, इसीलिए इनको हम एकिनोडर्माटा बोलते हैं। मतलब कि इनकी बॉडी जो है वो स्पाइनी बॉडीड है। कहने का क्या मतलब है यहाँ पे, एक इमेज से आपको इसमें क्लियर हो सकता है। सो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर ये जो ऑसिकल्स हैं, अगर हमारी जो बॉडी है एंडोस्केलेटन्स, अगर ये हमारी बॉडी है, फॉर एग्जाम्पल ये जो हमारी बॉडी है जो कि मसल से कवर हो रखी है, पर जो हमारा अंदर का जो स्केलेटन है, ये जो अगर मान लो हमारा एंडोस्केलेटन है, तो इसको कवर करने के लिए इस ये जो एंडोस्केलेटन है वो पूरा हमारा कैलकेरियस मास के बना होता है, कैल्शियम कार्बोनेट। फॉर एग्जाम्पल इसके चारों तरफ क्या होगा, यहाँ पे ये ऑसिकल्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो ये कैल्शियम कार्बोनेट से बने हुए हमारे सी ए सी ओ थ्री से बने हुए कैल्शियम कार्बोनेट से बने हुए इसके चारों तरफ हमारी जो एंडोस्केलेटन है यहाँ पे, और ये इसके चारों तरफ प्रेजेंट होते हैं ऑसिसल।
हेंस इसको हम क्या बोलते हैं, स्पाइनी बॉडीड एकिनोडर्माटा के नाम से हम इसे बोलते हैं। ये जो कैलकेरियस एलिमेंट्स होते हैं ये करते क्या है, ये हमारी बॉडी के अंदर फॉर एग्जांपल इनकी जो बॉडी है उसके अंदर एक तरीके से फिल होते हैं। पूरी जो बॉडी है, फॉर एग्जांपल ये जो बॉडी है उसके अंदर पूरे फिल होते हैं ये, और ये फिल होके करते क्या है, ये एक तरीके से हमारा जो एंडोस्केलेटन है उसको फॉर्म करते हैं, उसको बनाने में हेल्प करते हैं। हमारा जो एंडोस्केलेटन है अंदर का उसको बनाने में हेल्प करते हैं ताकि उन स्पीशीज़ को ना रिजिडिटी मिल सके और प्रोटेक्शन मिल सके। फॉर एग्जांपल अगर उनको, अ, उनकी जो बोन्स हैं वो बहुत ज़्यादा, अ, रिजिड नहीं होंगी तो वो ब्रेक हो सकती हैं, इसीलिए उनको रिजिडिटी प्रोवाइड करता है और रिजिडिटी से उनको प्रोटेक्शन मिलती है। तो इसका मेन फंक्शन क्या होता है, it provide rigidity and protection. And next is and all are marine with organ system level of organisation. तो इनके पास organ system level of organisation है, तो कह सकते हैं कि डाइजेस्टिव सिस्टम होगा, कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम होगा इनके पास, क्योंकि ऑर्गन्स डेवलप हैं इनके पास। बट स्टिल ये जो एकिनोडर्माटाज होते हैं इनके पास ना एक्सक्रीटरी सिस्टम जो होता है वो एब्सेंट होता है, ठीक है। ये इनके पास for example kidney fully develop नहीं होती। Organ system level of organisation का कहने का मतलब है कि ज़रूरी नहीं कि इनके पास सारे ऑर्गन्स प्रेजेंट हों, ठीक है। तो हम अगर एक भी ऑर्गन प्रेजेंट है तो हम कह सकते हैं कि organ system level of organisation show कर रहा है, बट स्टिल हम ये नहीं कह सकते कि अगर उसके पास organ system level of organisation है तो वो सब कुछ कर सकता है। उसका डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट है with mouth on the lower ventral side, मतलब उसका जो माउथ है वो वेंट्रल साइड में है। फॉर एग्जाम्पल आप कह सकते हो it is on the upper side and anus on the upper और डोर्सल साइड, तो ये बिल्कुल एनस जो है वो टॉप सरफेस पर प्रेजेंट है। Now the most distinct feature of echinoderms is the presence of vascular water vascular system which helps in locomotion, capture and transport of food and respiration. तो इनके पास क्या होता है, वाटर वस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट होता है जो कि इनको लोकोमोशन में हेल्प करता है और फूड, अ, ट्रांसपोर्ट में हेल्प करना, रेस्पिरेशन में हेल्प करना, इन सब चीज़ों में हेल्प करता है। इनका मोस्ट डिस्टिंक्ट फीचर याद रखना is the presence of water vascular system. Now an excretory system is absent. मैंने बताया था कि इनका जो एक्सक्रीटरी सिस्टम है वो ज़रूरी नहीं कि, अ, इनके पास सब कुछ हो, ठीक है। मोस्टली केसेस में इनके पास प्रेजेंट होता है, एनस प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से ये, अ, जो अपना एक्सक्रीटा जितना भी नाइट्रोजनस वेस्ट है, ठीक है, अमोनिया के फॉर्म में ये बाहर निकाल सकता है अपनी बॉडी से। बट मोस्टली केसेस में क्या होता है, इनके पास एक्सक्रीटरा सिस्टम जो होता है वो एब्सेंट होता है, ठीक है। बहुत कम केसेस देखे गए हैं जहाँ पे एनस जो है वो प्रेजेंट होगा और वहाँ से वो नाइट्रोजनस वेस्ट वगैरह अपनी बॉडी से निकाल सकते हैं। So sexes are separate, Reproduction is sex, uh, sexual, uh, fertilization is usually external होता है, बाहर देखी जाती है, बट डेवलपमेंट जो है वो इनडायरेक्ट होती है। इट मीन्स डायरेक्टली वो फॉर्म नहीं होते उन इंडिविजुअल्स में। तो किस में फॉर्म होते हैं सबसे पहले? विथ फ्री स्विमिंग लार्वा। तो पहले लार्वा बनता है इनका, फिर लार्वा से ये स्टार फिशेज में कन्वर्ट होती है। अगर मैं एग्जाम्पल लूँ एकिनोडर्माटा का, अगर स्टार फिश लूँ तो मोस्टली में क्या होगा, डेवलपमेंट क्या है, इनडायरेक्ट है with free, uh, swimming larva. Examples हैं ये सारे, starfish, sea urchin, sea lily and sea cucumber, brittle star. Next is Hemichordata. Hemichordata consist of a small group of worm like marine animals. इन ये, अ, हेमिकॉर्डाटास में क्या होते हैं, वॉर्म लाइक, अ, आप कह सकते हो कि वॉर्म्स की तरह दिखने वाले, अ, हम इसके अंदर स्पीशीज लेते हैं जो हमारे मरीन एनिमल्स हैं। They have organ system level of organisation. इनके पास ऑर्गन सिस्टम लेवल है, मतलब कि, अ, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से डेवलप कर चुके हैं अपने ऑर्गन्स वगैरह। बायलैटरली सिमेट्रिकल हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, सीलोमेट एनिमल है। कह सकते हैं कि इनके पास सब कुछ कंप्लीट है, बायलैटरली सिमेट्रिकल हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, सीलोमेट एनिमल्स हैं और organ system level of organisation है। सो, जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं फाइलम में, जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाते हैं पॉरीफेरा से जहाँ तक हम हेमिकॉर्डाटस तक आए, तो आपने देखा होगा कि ऑर्गन सिस्टम लेवल बहुत सारे लोगों में हमने बहुत सारे फाइलम्स में देखी। तो जैसे जैसे हम फाइलम पे ऊपर आते रहते हैं वैसे वैसे हमारा बॉडी के अंदर चेंजेस देखने को मिल रहे हैं और वो भी बहुत बेटर सर्वाइवल के लिए। Now circulatory system is of open type. तो ओपन टाइप और क्लोज टाइप होती है। ओपन टाइप में क्या होता है कि पूरे जो हमारा बॉडी है फॉर एग्जांपल, उसके अंदर जो ब्लड होता है वो पूरा बात कर जाते हैं, सारे ऑर्गन्स एक तरीके से बात कर जाते हैं। लेकिन सर्कुलेटरी सिस्टम जब क्लोज होता है तो हमारा जो ब्लड है वो पूरा वीन्स में जाता है, आर्टरीज में जाता है। ये चीज़ें जो है मैंने आपको, अ, स्टार्टिंग में ही क्लियर की थी, तो मैं इनको डिटेल में नहीं बताऊंगी, बट स्टिल मैं बीच-बीच में आपको बताती चल रही हूँ कि आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो। Respiration takes place through gills. Excretory organ is proboscis gland. Now the body is cylindrical. तो यहाँ पे देखो इस पिक्चर में आपको क्लियर हो गया होगा, बताने की जरूरत नहीं है। So the body is cylindrical and is composed of an interior proboscis, ये रहा, collar and a long trunk, ये रहा लॉन्ग ट्रंक पीछे। Now sexes are separate, fertilization is external और डेवलपमेंट जो है वो इनडायरेक्ट है। तो यहाँ पर गिल्स स्लिट्स, अ, यहाँ पर प्रेजेंट हैं, गिल्स हैं ताकि ये वहाँ पे, अ, सर्वाइव कर सके पानी के अंदर। और ये है हमारा हेपेटिक रीजन, तो ये इंपॉर्टेंट था, कॉलर रीजन इंपॉर्टेंट था, और फिर ये गिल स्लिट्स वाला।
नेक्स्ट इज एग्जाम्पल्स है। तो यहाँ पे हमारा फाइलम हेमिकॉर्डाटास तक ख़त्म होता है। नेक्स्ट जो होगा वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारा कॉर्डाटास, ठीक है, जिसमें हमारा नोटोकॉर्ड एंड नॉन, जो नोटोकॉर्ड्स जिसमें भी प्रेजेंट नहीं होते, वर्टिब्रा जो होंगे हमारे डिवीजन उनकी, तो रेप्टाइल्स, एव्स, मैमल्स, ये जो, जो बाकी बच गए हैं वो इंपॉर्टेंट है, वो बाकी आगे चैप्टर्स में हम करेंगे आगे वीडियोस में। Thank you so much, please subscribe कीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट ऑल्सो। और जिसने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you so much.